दोस्तों, बहुत सारे photographers के दिमाग में, मन में एक हमेशा से सवाल उठता है और स्पेशली अगर हम बात करें beginner photographers की, क्योंकि वो लोग जो शुरुआत करते हैं तो वो एक entry level camera से शुरुआत करते हैं जिसकी कीमत काफ़ी कम होती है, पचास साठ हज़ार रुपये के कैमरा से वो लोग शुरुआत करते हैं और उनके मन में हमेशा एक डाउट होता है, क्या हम एक सस्ते कैमरा से, entry level या beginner level camera से क्या हम प्रोफेशनल क्वालिटी के रिजल्ट्स अचीव कर सकते हैं या नहीं। तो इसका आंसर है दोस्तों, बिल्कुल आप कर सकते हो। और आज इस वीडियो में मैं आपको बिल्कुल वो लाइव डेमो करके दिखाने वाला हूँ, क्योंकि मेरे हाथ में है कैनन का basic entry level camera, mirrorless camera है Canon E O S R hundred, जो कि शायद पचास हज़ार रुपये के अंदर या उससे भी कम में ही कैमरा आ जाता है। तो इस पर आज हम फ़ोटो शूट करेंगे। अब यहाँ पर दो चीज़ों का खेल आपको समझने की ज़रूरत है। देखिए, फोटोग्राफी जो है ना वो लाइटिंग का खेल है, दूसरी चीज़ आपकी राइट टेक्निक होनी चाहिए, तीसरी चीज़ जो है वो है दोस्तों आपका लेंस किस तरह का आप यूज़ कर रहे हो। तो ये तीन चीज़ें मिलकर जो हैं आपकी एक अच्छी फ़ोटो को जो है वो क्रिएट करती है, एक अच्छी फ़ोटोज़ को बनाती है। तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि मैं इस beginner level camera के साथ में जो लेंस यूज़ कर रहा हूँ वो है आर एफ माउंट का 85 एम एम का एफ टू lens. अब ये लेंस मैंने इसलिए यूज़ किया है क्योंकि मेरे पास लिमिटेशन है कैमरा बॉडी की। मैं कोई दो या तीन लाख रुपए की कैमरा बॉडी यूज़ नहीं कर रहा हूँ, सिर्फ पचास हज़ार रुपये की बॉडी है, एक ठीक ठाक सेंसर है और बाकी जो कुछ है वो है मेरी कैमरा settings, मेरी टेक्निक और फिर लेंस। तो जब हम 85 mm एफ टू lens को यूज़ कर रहे हैं तो यहाँ पर जो लेंस है वो काफ़ी अच्छी क्वालिटी का है, काफ़ी अच्छे ऑप्टिक्स हमको इसमें मिलते हैं। अब आधा प्रॉब्लम तो आपकी इसीलिए सॉल्व हो गई क्योंकि आपने अच्छे लेंस को चुन लिया है। दूसरी चीज़ जो है वो है दोस्तों आपकी टेक्निक एंड कैमरा settings. तो अब हम बात करेंगे दोस्तों कैमरा settings के बारे में। तो आपको मैं दिखाऊंगा क्लोजअप ताकि आप सारी कैमरा settings नोट कर लीजिए। अगर आप एक beginner photographer हैं, कोई भी कैमरा यूज़ करते हैं, ज़रूरी नहीं कैनन का है, अगर आपके पास में सोनी का है, फूजी फिल्म का है, निकॉन का है, फलाना ढिमका जो भी है, वो आप कैमरा settings लगभग सेम रहेंगी, लेकिन ये कैमरा settings को जानना आपके लिए काफ़ी ज़रूरी है। और फिर हम बात करेंगे जो टेक्निक किस तरह से हम शूट करते हैं, and when you will see the final result आप बोलोगे कि सर मज़ा आ गया, एक सस्ते कैमरा के अंदर हमने एक अच्छी खासी pro level के पिक्चर्स जो हैं वो अचीव कर लिए। अब सबसे पहले बात करेंगे कैमरा settings की। तो Canon E O S R hundred के अंदर इमेज क्वालिटी आपको रखनी है रॉ पे, क्योंकि रॉ पे मैं इसलिए बोल रहा हूँ कि बाद में आप पोस्ट प्रोडक्शन में अगर कुछ भी कमी रह गई है तो आप हाईलाइट शेडोज़ को रिकवर कर सकते हैं और भी सेटिंग्स को आप एडजस्ट कर सकते हैं, वाइट बैलेंस वगैरह वगैरह। अब हम बात करेंगे हमारे दूसरे सेटिंग्स की। तो यहाँ पर आपको जो है वाइट बैलेंस अभी फ़िलहाल मैंने रखा है ऑटो वाइट बैलेंस, क्योंकि हम रॉ पे शूट कर रहे हैं, बाद में आप चेंज कर सकते हैं। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है दोस्तों वो है हमारा मीटरिंग मोड। तो यहाँ पर काफ़ी सारे ऑप्शंस दिखाई दे रहे हैं, तो आपको रखना है इवेल्युएटिव मीटरिंग। अब ये मैं मीटरिंग इसलिए बोल रहा हूँ ताकि अगर थोड़ी पीछे ब्राइटनेस होगी मॉडल के पीछे या जिस तरह की भी लाइट होगी तो वो ब्राइटनेस का डिफरेंस लेवल जो है आराम से कैलकुलेट कर लेगा और हमें पिक्चर अच्छी मिलेगी।
उसके बाद अगर हम बात करें कलर स्पेस की, तो आपको कलर स्पेस में रखना है एडोबी आर जी बी, क्योंकि कई बार हम पिक्चर को जो है पोस्ट में ले जाते हैं और वहाँ पर हम फोटोशॉप में या लाइट रूम में आ, उसकी जो है हम प्रोसेसिंग करते हैं, तो आपको सेम कलर जो है आपको एग्जैक्ट सेम कलर मिलेंगे। एडोबी आर जी बी में आप फोटोशॉप में भी खोल सकते हैं और लाइट रूम में भी। सो एडोबी आर जी बी रखिए। और यहाँ पर इसके कारण ये भी है, काफ़ी लोग एस आर जी बी रखते हैं, वो मत रखिए, क्योंकि एडोबी आर जी बी में आपको वाइट कलर गैमेट मिलता है। अब तीसरी जो सेटिंग है वो है दोस्तों यहाँ पर पिक्चर स्टाइल। तो पिक्चर स्टाइल आप हमेशा न्यूट्रल रखिए, क्योंकि जब आप कलर ग्रेड करेंगे तो पिक्चर जो है उसमें आप अच्छे से हाईलाइट एंड शेडोज़ को कवर करने के बाद में जब आप सैचुरेशन या वाइट बैलेंस को एडजस्ट करेंगे तो आप न्यूट्रल पे आपने शूट किया है तो आपको काफ़ी कुछ करने के लिए रहता है इमेज में, तो न्यूट्रल रखिए। काफ़ी सारे लोग जो है सेटिंग्स उस तरह से नहीं रखते हैं, पोर्ट्रेट पे डाल देते हैं या अलग अलग सेटिंग्स डालते हैं। आप ऐसा मत करिए, हमेशा न्यूट्रल पे, या अगर आपके कैमरा में फ्लैट है, निकॉन यूज़ करें तो फ्लैट रखिए। उसके बाद जो हमारा अगला सेटिंग है वो है ऑटो फोकस ऑपरेशन का। तो यहाँ पे मैंने देखिए काफ़ी सारे ऑप्शन आते हैं, वन शॉट और सर्वो। तो यहाँ मैंने वन शॉट रखा है because I am shooting portrait, subject हिलेगा डुलेगा नहीं, तो एक ही जगह पर मैं रखूँगा। अभी ऑटो फोकस के ऊपर मैंने जो है ऑटो फोकस मोड्स पे कल एक वीडियो बनाया था, वो भी देख लेना, डिस्क्रिप्शन में लगा दूंगा, जहां मैंने पूरा समझाया कब और कौन सा फोकस मोड आपको यूज़ करना चाहिए। फिलहाल मैं यूज़ कर रहा हूँ वन शॉट ऑटो फोकस, और यहाँ पे ऑटो फोकस मेथड में हम यूज़ कर रहे हैं देखिए आई ऑटो फोकस और eye tracking and plus auto focus. तो अब यहाँ पर जो है ये हमारी जो है एक बेसिक सेटिंग्स है दोस्तों, जिसका आपको ध्यान रखना है। चलिए अब हम पिक्चर लेने के लिए रेडी हैं। अब मैं आपको बता दूं यहाँ एटी फाइव एम का लेंस मैंने लगाया ज़रूर है, लेकिन चूंकि ये क्रॉप सेंसर कैमरा है तो इसको हम 1.6 से मल्टीप्लाई कर लेंगे, तो अब हमें जो फोकल लेंथ मिलेगी वो मिलेगी करीब 136 mm की, जो कि काफ़ी बेहतरीन फोकल लेंथ है। और कैमरा सेटिंग्स मैंने रखी है, मैं F2 पे शूट कर रहा हूँ। ISO मैंने ज़रूर 400 रखा है क्योंकि अभी लो लाइट है, तो मैं आपको दिखाना चाह रहा था कि लो लाइट के अंदर भी ये कैमरा कैसे परफॉर्म करता है। और हमने शटर स्पीड जो है वो रखी है 800 और F2 पे मैं शूट कर रहा हूँ। कोशिश करेंगे थोड़ा सा ब्लर वाला इफेक्ट भी हमको मिले, ताकि आपको एक एज अ बिगनर कॉन्फिडेंस है कि हम एक बिगनर लेवल कैमरा से बिल्कुल प्रो क्वालिटी के दो लाख तीन लाख रुपए के जो कैमरा हम यूज़ करते हैं बिल्कुल ऐसी पिक्चर्स मिले। लेते हैं शॉट और देखते हैं कि किस तरह की पिक्चर हमको मिल रही है यहाँ पे। Very nice, hold it, very nice Ayushman, taking, yes, one more, one more, one more, वापस लो एक बार, ब्यूटीफुल, वन मोर, या या टेकिंग, वेरी नाइस। ओके, थोड़ा सा turn around and look up, पीछे की साइड ऊपर देखिए, हम्म, हाँ, look up, hold it, yes, taking one more, थोड़ा सा आगे जाता हूँ मैं और, ब्यूटीफुल, एक लुक उधर, हम्म, थोड़ा सा क्लोजअप में लेने की कोशिश करूँगा एक, हाँ, look here, look up, look up, ओके तो यहाँ पे अभी तीन चार पिक्चर्स लिए, आप मुझे बताइएगा। अगर मैं आपको नहीं बताता कि मैंने Canon R100 से पिक्चर लिया तो आप सोचते हैं कि पता नहीं किसी मैंने प्रोफेशनल कैमरा से या किसी महंगे कैमरा या किसी बहुत ही महंगे लेंस के ऊपर ये पिक्चर शूट किया है। बट एक्चुअल में आपको पता है ये Canon R100 पे हमने शूट किया है। अब कुछ पिक्चर्स और लेंगे। अब यहाँ पर आपको जो टेक्निक है उसको समझना है कि आप लोकेशन ऐसी पकड़िए जहाँ पे आपको कलर्स अच्छे मिले हैं तो आपको डेप्थ मिले और आपकी जो पिक्चर्स हैं वो बिल्कुल जो है आपको pro level पे बनानी है। तो इन सब चीज़ों का ध्यान रखना पड़ता है कि आप किस तरह की लाइटिंग कंडीशन में शूट कर रहे हैं, लाइट इवन है कि नहीं, ये सारी चीज़ें आप थोड़ा ध्यान रखेंगे तो आप एक बिगनर लेवल कैमरा से भी बहुत अच्छी पिक्चर्स निकाल पाएंगे। चलिए मैंने एक, एक शॉट और लेंगे, वहाँ मैंने उनको बैठाया है, कुछ डिफरेंट एंगल से पिक्चर लेने की कोशिश करेंगे और समझने की कोशिश करेंगे कि कैसे हम एक बिगनर लेवल कैमरा से हम एक अच्छे खासे प्रो रिजल्ट्स अचीव कर सकते हैं। रेडी आयुष्मान? या smile, beautiful taking, very nice, one more, beautiful, one more, beautiful. I'll take one more picture. Yes, taking, yes, smile, smile, yes, hold it, beautiful, one more, yeah. तो दोस्तों आपको ये पिक्चर्स कैसे लग रहे हैं मुझे कमेंट करके नीचे ज़रूर बताइएगा। अब लास्ट में कुछ हम लोग हेडशॉट या क्लोजअप शॉट लेने की कोशिश करेंगे, थोड़ा सा जो है फिल्मी स्टाइल के अंदर, पोर्टफोलियो स्टाइल में, और वो पिक्चर्स भी देखते हैं कि Canon R100 से हम बिल्कुल एक pro level की पिक्चर्स अचीव कर पाते हैं या नहीं। अब देखिए सही लेंस अगर आप यूज़ करते हैं तो उसके काफ़ी एडवांटेज होते हैं इवन बेसिक कैमरा के साथ भी। तो पीछे मैं थोड़ा सा बोके निकालने की कोशिश करूँगा बैकग्राउंड को ब्लर करने की, because focal length हमें बहुत ही कमाल की मिल रही है। और ये हेडशॉट लिया मैंने नेट थोड़ा सा यूज़ किया है, पीछे आप देख पा रहे हैं बोके मेरे को काफ़ी इंटरेस्टिंग मिल रहा है। सो आप मुझे बताइए पिक्चर आपको कैसी लगी। So can you believe it, ये जो पिक्चर मैंने लिया है बिल्कुल एक आ, सिंपल से पचास हज़ार रुपये की से भी कम कीमत के कैमरा के ऊपर लिया है। एक पिक्चर और लेते हैं, hold it, yes taking, beautiful. चलिए लेते हैं लास्ट शॉट, देखते हैं हमें पिक्चर कैसा मिलता है। ब्यूटीफुल, थैंक यू. तो दोस्तों यहाँ देखा हमने कुछ मॉडलिंग पिक्चर्स, मॉडलिंग स्टाइल में कुछ पिक्चर्स लिए। सो ओवरऑल जो है आज के वीडियो का जो हमारा पर्पज़ है वो यही है कि आपने देखा कि किस तरह से एक हमने एक पचास हज़ार या अंडर फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ के कैमरा से सही लेंस को यूज़ करके सही लाइटिंग कंडीशन में, सही लोकेशन में, सही प्रॉप्स के साथ में और सही कॉम्पोजिशन के साथ एंड सही कैमरा सेटिंग्स एंड सही टेक्निक के साथ अगर आप यूज़ करेंगे अपनी फोटोग्राफी में अपनी, अपने कैमरा को या जो भी गियर आपके पास में है, तो आप अच्छे खासे प्रोफेशनल रिजल्ट्स निकाल सकते हैं। आपको इसकी परफॉर्मेंस कैसी लगी Canon R100 की, मुझे नीचे कमेंट करके आप ज़रूर बताइएगा। इस वीडियो को बनाने का मकसद सिर्फ यही है, आपको एक कॉन्फिडेंस देना, आपको सिर्फ ये बताना कि अगर आपकी टेक्निक ठीक है, आपको फोटोग्राफी के स्किल्स आपके बराबर ठीक हैं, तो आप एक सस्ते कैमरा से भी बहुत ही महंगे रिजल्ट्स या महंगे कैमरा वाले रिजल्ट्स आसानी से निकाल सकते हैं। उम्मीद है आज के इस वीडियो से थोड़ा बहुत सीखने को आपको मिला होगा। आज के लिए इतना ही, जल्दी मिलते हैं फिर नए वीडियो के साथ। Thanks for watching.